नमस्कार दोस्तो आईए आज हम देखते हैं इंट्रारेट स्विच के बारे में तो यहां पर आप देख सकते हैं हमारे पास है एक 9 वोल्ट का बैटरी जो कनेक्ट है एक वार से सर्किट बोर्ड में मैं अभी बैटरी को डिस्कनेक कर देता हूं ताकि आपको क्लियर सर्किट दिखाई दे सके यह अमने वैटरी डिस्कनेक कर दी तो यहां देख सकते हैं आप दोस्तो यह है एक इंफ्रारेट सेंसर जैसा टीवी की रिसीवर में होता है इंफ्रारेट सेंसर का सिगनल को हम इंवर्टेड होता है एक्चली सिगनल नेगिटिव में तो हम उसको आप देख रहे हैं जो हमने LED की सेफटी और बाइसिंग के लिए इस्तमाल कर रखे हैं एक केपैसिटर है दो LED है जो दो अलग स्टेट को दिखाती है क्योंकि यह IC रिले को ड्राइब करने की केपेबल नहीं है तो हम क्या करते हैं इसको वायर ट्रांजिस्टर एक करवाते ह एक NPN ट्रांजिस्टर है और एक रिले लगा हुआ है जो छे से नौ वोल्ट के बीच में ऑपरेटेवल है मतलब मिनिवम रिक्वाइट छे वोल्ट है अब हम एक काम करते हैं इस सर्केट को कनेक करते हैं वापस बाटरी से यह हमने सर्केट को कनेक कर दी अब आप देख रहे हैं कि LED जल रही है अब जब मैं इस रिमोट की कोई सी भी बटन यसा कुछ कमपल्सर ही नहीं है बटन को दबाता हूं देखे एक स्टेट चेंज करते है और एक आवाज आएगी ट्लिक यह रिले के स्विच होनी के तो आपने देखा किस तरीके से यह आई आर स्विच ऑपरेट करता हूं फिर से दिखा रहा हूं यह रिमोट से मैं स्टेट चेंज कर रहा हूं फिर रिमोट की बटन दबागी मैं स्टेट चेंज कर रहा हूं देखे दोस्तों स्टेट चेंज Straight Change Straight Change और यह Straight Change फिर से Straight Change Straight Change Thank You